Back to my channel. आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ एक स्किन केयर रेमेडी शेयर करने वाली हूँ, जो कि इंस्टेंटली हमारे चेहरे से पिगमेंटेशन को, डार्क स्पॉट्स को, मेलास्मा को रिड्यूस करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, हमारे स्किन को टाइट बनाने वाली है और एंटी एजिंग भी है। साथ ही हमारे स्किन टोन को लाइट करने वाली है, हमारे स्किन से डेड स्किन सेल्स को रिमूव करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। तो चलिए देखते हैं कि हमें इसे प्रिपेयर कैसे करना है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक बोल में थोड़ा सा यहाँ पर मिल्क का यूज़ करा है और जो हमारा कच्चा दूध होता है वो हमारे स्किन टोन को लाइटन अप करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। मिल्क में होता है लैक्टिक एसिड, जो कि हमारे स्किन टोन से पिगमेंटेशन को रिमूव करने का काम करता है। अगर आपको चेहरे पर सनटैन की प्रॉब्लम हो गई है, धूप में रहने की वजह से आपको सनटैन हो रहा है, तो इंस्टेंटली हमारे चेहरे से, हमारे स्किन से सन टैन को रिमूव करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा मिल्क का यूज़ करा है, five to six tablespoon हमने यहाँ पे मिल्क लिया है और इसमें मैं आधी चम्मच नारियल के तेल को ऐड कर रही हूँ। हमें यहाँ पर कोकोनट ऑयल ही यूज़ करना है, क्योंकि जो कोकोनट ऑयल होता है हमारे स्किन को हाइड्रेट करता है, डीपली कंडीशन करने का काम करता है और नरिशमेंट प्रोवाइड करने में भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। कोकोनट ऑयल में काफ़ी सारे पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, जो कि हमारे स्किन से प्रीमेच्योर साइंस जो होते हैं हमारे एजिंग के, जैसे कि फाइन लाइंस हो गए, रिंकल्स हो गए, उन्हें रिमूव करने का काम करते हैं। अब हमने यहाँ पर मिल्क और इस कोकोनट ऑयल को बहुत अच्छे से आपस में मिक्स कर लिया है और लास्ट में मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा लेमन जूस। लेमन में होता है विटामिन सी, जो कि पिगमेंटेशन रिमूवल का काम करता है, सन टैन तो रिमूव करता ही है, बल्कि जितनी भी हमारी डेड स्किन सेल्स रहती है हमारे स्किन के ऊपर, हमारी त्वचा पर, उसे हटाने का, उसे रिमूव करने का काम करता है हमारा लेमन। तो मैं यहाँ पर हाफ लेमन का यूज़ कर रही हूँ और अगर आपको लेमन से सेंसिटिविटी है तो आप यहाँ पर लेमन को स्किप भी कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पर आधे नींबू को यूज़ करा है, इसे मैंने अच्छे से निचोड़ लिया है and five to seven drops मैंने लेमन जूस की भी इसमें ऐड करी है। और अब हमारा डी आई वाई बन के ऑलमोस्ट रेडी हो गया है एंड अब टाइम है इसे अपने पूरे फेस पर अप्लाई करने का। एंड आपको इस रेमेडी को अब लगाना कैसे है, आपको इसे रोज़ लगाना है दिन में एक बार रात को सोने से पहले। मॉर्निंग में आप इसे बिल्कुल मत लगाएं, क्योंकि दिन में हम काम करते हैं, हमें पसीना आता है धूप की वजह से, धूल मिट्टी की वजह से कभी-कभी हमारे स्किन पर ये सब चीज़ें स्टिक ऑन हो सकती हैं। तो रात को सोने से पहले जब आप अपने फेस को वॉश करते हैं सोने के टाइम पर, उस टाइम आपको इसे अपने पूरे चेहरे पर, हाथ पैरों पर इसे अप्लाई करना है। ये ना ही सिर्फ हमारे फेस के लिए है, बल्कि आप इसे नेचुरल मॉइस्चराइजर की तरह अपने हाथ पैरों पर भी लगा सकते हैं। ये हमारे हैंड्स की, हमारे लेग्स की स्किन को सॉफ्ट करने का काम करती है, हमारे स्किन से डेड स्किन सेल्स को रिमूव करती है, पिगमेंटेशन को कम करती है और अगर आपको स्किन में कोई इरिटेशन है तो उसे भी रिड्यूस करती है। तो यहाँ पर मैंने इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया और अब टाइम है इसे अपने पूरे फेस पर अप्लाई करने का।
तो मैं इसे अपने पूरे फोरहेड पर, पूरे अपने चीक्स पर, लिप्स पर, नोज़ पर अप्लाई कर रही हूँ। अगर आपको चिन पर या फिर नोज़ पर आपको ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स की प्रॉब्लम है तो आपके ब्लैक हेड्स और वाइट हेड्स भी इससे ईजिली रिमूव होने वाले हैं। फर्दर आपको ब्लैक हेड्स की प्रॉब्लम भी नहीं होने वाली है। अगर आप इस तरीके से मेरे बताए अनुसार इसे यूज़ करेंगे, इसे अपने रूटीन में ऐड करेंगे तो आप देखेंगे इंस्टेंटली हमारी स्किन को क्लीन करने वाला है, हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करेगा, डिटॉक्स करने वाला है हमारी स्किन को। अगर आपको पास्ट में टीनेज के टाइम पे पिंपल्स, एक्ने के मार्क्स हुए हैं, पिंपल्स हुए हैं और उनके मार्क्स अभी भी आपके चिक्स पर हैं जैसे मुझे हैं, तो ये हमारे फेस से पिगमेंटेशन को रिमूव करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होम रेमेडी है। तो मैंने इसे अपने फेस पर लगाया है, साथ ही इस होम रेमेडी को मैं अपने पूरे हाथों पर भी अप्लाई करने वाली हूँ। ये मेरे हाथों की स्किन को भी सॉफ्ट करता है, मॉइस्चराइज करता है, सन टैन को रिमूव करता है, जितनी भी डेड स्किन सेल्स रहती है, जितना भी डिपॉजिट रहता है उसे रिमूव करने में हेल्प करता है। तो रात को सोने से पहले शाम के टाइम इसे आप अपने पूरे चेहरे पर, साफ चेहरे पर, हाथ पैर पर अप्लाई करें और रात भर इसे ऐसे ही लगाकर आप सो जाएं। नेक्स्ट मॉर्निंग जब आप अपने फेस को वॉश करेंगे, नहाएंगे, तब आप देखेंगे कि इंस्टेंटली आपको लगेगा ही नहीं कि आपको मॉइस्चराइजर लगाने की ज़रूरत भी है। आपकी स्किन इतनी ज़्यादा बेबी सॉफ्ट हो जाएगी, इतनी ज़्यादा ग्लोइंग हो जाएगी, इतनी ज़्यादा क्लीन हो जाएगी। तो आप इस होम रेमेडी को ट्राई ज़रूर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं आपसे फिर मिलूंगी एक नए वीडियो में।